Hello dosto, aaj ke is video me main aapko बताने वाला हूं facebook id kaise banate hain. दोस्तों अगर आप भी facebook id बनाना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। facebook id बनाने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में फेसबुक ऐप को ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो फेसबुक में आपको पहली बार आईडी बनाने के लिए, नया अकाउंट बनाने के लिए आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, क्रिएट न्यू अकाउंट। तो आपको क्रिएट न्यू अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, गेट स्टार्टेड। तो आपको गेट स्टार्टेड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम। तो यहाँ पर आपको अपना फर्स्ट नेम डालना है और उसके बाद यहाँ पर आपको लास्ट नेम डाल देना है। आप कोई भी नाम से अपना फेसबुक अकाउंट बना सकते हो। तो चलिए यहाँ पे हम अपना फर्स्ट नेम यहाँ पे डाल देते हैं। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे फर्स्ट नेम यहाँ पे डाल दिया, उसके बाद मैं यहाँ पे लास्ट नेम यहाँ पे डाल देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर मैंने अपना नाम यहाँ पे डाल दिया, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम दोनों यहाँ पे डाल दिया हूँ। और डालने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपका बर्थडे यहाँ पर शो करेगा। तो यहाँ पर आपको अपना जन्मदिन यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर आपको पहले यहाँ पर आपको डे का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप स्क्रॉल डाउन कीजिएगा, यहाँ पर जैसे ही आप स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको बहुत सारा डेट यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ से आपको डेट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको मंथ बगल में बीच में आपको मंथ वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जैसे ही आप स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको बहुत सारा मंथ यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो आपको मंथ यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करने के बाद और उसके बगल में ही आपको ईयर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आपका किस वर्ष में जन्म हुआ है। तो यहाँ से आपको स्क्रॉल डाउन करके ईयर सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे हम ईयर सेलेक्ट कर लेते हैं। ईयर सेलेक्ट करने के बाद आपको सेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ है जो कि यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा। और सेलेक्ट होने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपको जेंडर सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा। अगर मेल हो तो मेल सेलेक्ट कीजिएगा, फीमेल हो तो फीमेल सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे हम मेल सेलेक्ट कर लेते हैं। आपको इस बॉक्स पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर मेल सेलेक्ट हो जाएगा। आप फीमेल हो तो फीमेल सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो दोस्तों यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप मोबाइल नंबर डाल के भी अपना अकाउंट बना सकते हो। अगर आप यहाँ पर मोबाइल नंबर डालते हैं तो आपके इसी मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, तो आपको उस ओटीपी को डाल देना है। अगर आप ईमेल से भी अपना अकाउंट बनाना चाहते हो तो यहाँ पर आपको साइन अप विथ ईमेल पे क्लिक कर देना है, जो कि मैं आपको क्लिक करके बता देता हूँ। जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करके आपके ईमेल पर ओटीपी सेंड किया जाएगा, तो उस ओटीपी को आपको डाल देना है। तो मैं यहाँ पे फ़िलहाल मोबाइल नंबर से ही अपना अकाउंट बनाने वाला हूँ, तो मैं यहाँ पे मोबाइल नंबर अपना डाल देता हूँ। यहाँ पर मोबाइल नंबर अपना डालने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपको एक पासवर्ड यहाँ पर बना लेना है। आपको ये स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना है, सिक्स डिजिट का ऊपर का आपको पासवर्ड बना लेना है। तो चलिए यहाँ पे हम पासवर्ड बना लेते हैं। आप कोई भी पासवर्ड यहाँ पे बना सकते हो। तो चलिए यहाँ पे हम पासवर्ड यहाँ पे डाल देते हैं। यहाँ पर पासवर्ड डालने के बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, सेव your login info. तो इसका मतलब आप समझ लीजिए, जब भी आप अपने फेसबुक अकाउंट में अपना मोबाइल नंबर वहाँ पर डालेंगे तो वहाँ पर आपका पासवर्ड वहाँ पर सेव रहेगा, तो आप आसानी से अपने अकाउंट को लॉगिन कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको सेव पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप सेव पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा नीचे में I agree, तो आपको I agree वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप I agree पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। यहाँ पर आपको प्रोसेस लेगा, प्रोसेस लेने के बाद यहाँ पर आपको एक नया इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। और जैसे ही आप वेट कीजिएगा तो यहाँ पर आपको एक नया इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऊपर देख सकते हो कंफर्म योर मोबाइल नंबर. तो दोस्तों आपके जो भी आपने मोबाइल नंबर यहाँ पर डाला होगा वो मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको शो करेगा। तो आपके इसी मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। तो चलिए यहाँ पर आपको नीचे में दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, सेंड कोड we I WhatsApp. अगर आप व्हाट्सअप पर अपना कोड सेंड करना चाहते हो तो आपको व्हाट्सअप टिक कर लेना है। अगर send code V I S M S, अगर आप एस एम एस के थ्रू अपना कोड अपना पाना चाहते हो तो यहाँ पर आपको एस एम एस वाले पे क्लिक कर देना है। तो मैं एस एम एस के थ्रू ही अपना कोड यहाँ पर पाना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे एस एम एस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ, कोड we I S M S. तो मेरे मोबाइल नंबर के मैसेज पर ही ओ टी पी आएगा। तो इसके बाद आपको सेलेक्ट करने के बाद आपको सेंड कोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो आपके जो भी अपने मोबाइल नंबर डाला होगा उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा।
दोस्तों यहाँ पर आपको अपना ओटीपी डाल देना है, जो कि मेरे मोबाइल पर ओटीपी आ चुका हुआ है। तो फाइव डिजिट का ओटीपी होता है, तो ओटीपी यहाँ पे मैं डाल देता हूँ four eight six five nine. O T P यहाँ पे डालने के बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपको थोड़ा देर प्रोसेस लेगा, लोडिंग लेगा। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो आपका जो अकाउंट है वो दोस्तों यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है और जैसे ही आप वेट कीजिएगा तो यहाँ पर आपका प्रोफाइल दोस्तों यहाँ पर ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आप चाहो तो यहाँ पे ऐड पिक्चर पे क्लिक करके यहाँ पे अपना प्रोफाइल लगा सकते हो। तो मैं यहाँ पे प्रोफाइल नहीं लगाने वाला हूँ, तो मैं यहाँ पे स्किप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। और जैसे ही आप स्किप पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपका देख सकते हो यहाँ पे प्रोफाइल ओपन हो जाएगा, वेलकम टू फेसबुक यहाँ पर ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको नॉट नाउ के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर स्किप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा यहाँ पर आपको पांच फ्रेंड यहाँ पे सजेस्ट किया जाएगा। अगर आप इन सभी को फॉलो करना चाहते हो, फ्रेंड बनाना चाहते हो तो ऐड पे क्लिक करके फ्रेंड बना सकते हो। तो मैं यहाँ पे स्किप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। फिर से आपको स्किप पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो अब दोस्तों आपका फेसबुक अकाउंट है और दोस्तों यहाँ पर ओपन हो जाएगा। देख सकते हो यहाँ पर आपका फेसबुक प्रोफाइल यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो आप इस तरीके से फेसबुक अकाउंट बना सकते हो। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।